Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको 32 साइज की डबल कटोरी Blouse की कटिंग शेयर करूंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इस तरह से कपड़े को डबल फोल्ड कर लिया हुआ है और ये 80 सेंटीमीटर का फैब्रिक है, जिसमें मैं डायरेक्ट कपड़े पर कैसे कटिंग करते हैं वो शेयर करूंगी। तो सबसे पहले हम बैक पार्ट की लेंथ लेंगे। तो आप लेंथ अपने अकॉर्डिंग रखें फ्रेंड्स, कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ से जो इसका लेंथ है वो 14.5 इंच रखा हुआ है। तैयार Blouse हमारा 13.5 इंच का रहेगा। तो सबसे पहले तो हम इस तरह से एक मार्क कर लेंगे। इसके बाद अब हम लेंगे शोल्डर। तो शोल्डर यहाँ से 32 साइज के अकॉर्डिंग 5 इंच है, तो 5 इंच पे एक इस तरह से मार्क कर लेंगे, सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे हम यहाँ पे। अब हमें लेना है आर्म होल। तो आर्म होल है 5.5 इंच। इसके बाद इस तरह से यहाँ पर भी हम सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद हमें चेस्ट का 1/4 लेना है 32 साइज के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे 8 इंच लेंगे, प्लस 2 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन है, आप चाहे तो 1.5 इंच भी रख सकते हैं। और यहाँ से हमें 1.5 इंच की आर्म होल की गोलाई देनी है। तो इस तरह से डॉट डॉट करते हुए आप इसकी गोलाई दे सकते हैं फ्रेंड्स। और ये देखिए इस तरह से यहाँ पे हम इसका शेप दे देंगे। और नीचे की तरफ से हमें कमर का मेजरमेंट लेना है, तो कमर है 6.5 इंच, 1 इंच बैक पार्ट की टक्स के लिए है, प्लस 2 इंच है एक्स्ट्रा मार्जिन। मार्जिन वाले लाइन को इस तरह से आपस में हमें जॉइंट कर देना है। अब हम लेंगे नेक विड्थ। नेक विड्थ है 2 इंच और नेक का लेंथ यहाँ से आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। मैंने यहाँ से 9.5 इंच रखा हुआ है। और इस तरह से एक बॉक्स बना लेना है और अपनी पसंद का कोई सा भी आप शेप ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने यहाँ पे इस तरह से बॉक्स बना करके और साइड से इसकी कटिंग कर दी हुई है। नेक की कटिंग हम बाद में करेंगे क्योंकि फ्रंट पार्ट को रखते हुए हमें बैक पार्ट की कटिंग करनी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बैक पार्ट की कटिंग कर दी हुई है। अब इसी को रखते हुए हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले हम एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे और हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। ये हाफ इंच हमारा हाई हुक की पट्टी में दब जाएगा स्टिचिंग के टाइम। और इसी लाइन पे रखते हुए हमें फैब्रिक को अच्छे से बिछा लेना है और नीचे की तरफ से हम 1 इंच एक्स्ट्रा लेंगे। बैक पार्ट के अकॉर्डिंग हमें 1 इंच फ्रंट पार्ट में एक्स्ट्रा लेना होता है। और चारों तरफ से as it is line draw कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने जिस तरह से लाइन ड्रॉ किया हुआ है सेम उसी तरह से आपको भी कर लेना है।
और इसके बाद अब हम लेंगे नेक विड्थ। तो नेक विड्थ तो बैक पार्ट के अकॉर्डिंग ही है और नेक का जो लेंथ है फ्रंट पार्ट का वो सिक्स इंच है। इसके बाद हम इस तरह से बॉक्स बना लेंगे और नेक का शेप दे देंगे। इसके बाद अब हम हाफ इंच का शेप देंगे फ्रंट आर्म होल के लिए, जिससे कि फ्रंट आर्म होल में हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा ना हो, सिलवट ना आए आर्म होल के साइड। और बेल्ट के लिए थ्री इंच पे मार्क करेंगे इस साइड और इस साइड ढाई इंच पे, और दोनों निशान को आपस में ज्वाइंट कर देंगे। अब हम कटोरी के लिए लेंगे फाइव इंच और गले के पास से हम वन इंच लेंगे और आर्म होल के साइड से थ्री इंच लेंगे फ्रेंड्स, और इस तरह से कटोरी का शेप दे देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने कटोरी का शेप दे दिया हुआ है। और इस तरह से Blouse की कटिंग करना बहुत ही आसान है, आप चाहे तो इसे इस तरीके को कर सकते हैं। और ये जो Blouse है वो बिल्कुल परफेक्ट रेडी होता है, तो आप इस तरीके को ज़रूर ट्राई करें। और कहीं कोई कन्फ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इस तरह से इसकी कटिंग कर दी हुई है। और ये जो कटोरी है ये वेस्टेज है, इसके जगह पर हम बड़ी कटोरी रेडी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो कटोरी है इसे डबल करेंगे। तो डबल करने के लिए इस साइड से हम 2.5 इंच लेंगे, ढाई इंच, और इस साइड से हम 2 इंच लेंगे और हल्का सा गोलाई देते हुए हम इसे इस तरह से मार्क कर देंगे और कट लगा देंगे हम यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने दो भागों में इसे कट कर दिया हुआ है। और अब हमें इसे बड़ा करना है, तो दोनों जो हमने कट किए हुए कटोरी को उसे इस तरह से रखेंगे कि सेंटर से हमारा वन इंच गैपिंग आए और इस साइड से हम डेढ़ इंच बढ़ाएंगे। अगर हेवी चेस्ट है तो डेढ़ इंच बढ़ाए, वरना आप एक इंच भी ले सकते हैं। अगर आपका चेस्ट कम हो तो, बस्ट साइज कम हो तो आप यहाँ पे वन इंच लें। और दोनों का सेंटर मिलाते हुए यहाँ पे हम मार्क कर लेंगे और नीचे की तरफ से भी डेढ़ इंच हम लेंगे और इस तरह से दोनों निशानों को आपस में ज्वाइंट कर देंगे फ्रेंड्स। तो बिल्कुल ध्यान से देखें यहाँ पे मैं किस तरह से कर रही हूँ, सेम उसी तरह से आपको करना है और बहुत ही आसान तरीका है ये। ये देखिए इस साइड से हमें बिल्कुल नहीं बढ़ाना क्योंकि हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा बढ़ा लिया हुआ था हाई हुक की पट्टी के लिए। गले के पास से जैसा है वैसा ही रखेंगे, बस हमें यहाँ से सिलाई मार्जिन का लेना है और नीचे की लाइन की तरफ मिला देना है हमें। अब हमें यहाँ से हाफ ऑफ इंच ले लेना है सिलाई मार्जिन का दोनों तरफ से, जो हमने वन इंच एक्स्ट्रा लिया हुआ था। और इसे अब हम साइड में रख देंगे और डेढ़ डेढ़ इंच का हम यहाँ पे मार्क देंगे जितना हमने एक्स्ट्रा बढ़ाया हुआ था। और इस तरह से डांट दे देंगे यहाँ पे। और ये जो कटोरी है ये हमारी बड़ी हो चुकी है, अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने साइड से कट कर दिया हुआ है इसे और सेंटर से भी हमें इसे कट कर देना है। और इसे स्टिच हमें इस तरह से करना है। सबसे पहले हम इसकी स्टिचिंग कर लेंगे और फिर हम दोनों कटोरी को ज्वाइंट कर देंगे। तो ये बहुत ही अच्छा पफ बनकर रेडी हो जाएगा और बहुत ही फिटिंग के साथ रेडी हो जाता है। तो आप इस तरीके को ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। अब हम बचे हुए कपड़े से स्लीव्स निकालेंगे। तो स्लीव्स निकालने के लिए मैंने यहाँ पे फैब्रिक को डबल फोल्ड कर लिया हुआ है और आपकी लेंथ स्लीव्स की जितनी है आप उतनी रख सकते हैं। मैंने यहाँ से 5.5 इंच रखा हुआ है। नीचे से भी हम यहाँ पे 5.5 इंच पे एक मार्क कर लेंगे और कपड़े को सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद हमें ढाई इंच की गोलाई देनी है स्लीव्स की, तो ढाई इंच पे भी हम एक सीधी मार्क कर लेंगे। और मोहरी आपकी जितनी है उतनी ले, मैंने यहाँ से सिक्स इंच रखी हुई है। और इस तरह से हमें गोलाई देनी है स्लीव्स की। और ये एक्स्ट्रा मार्जिन है टू इंच का। तो इस तरह से यहाँ पे स्लीव्स की हमें कटिंग कर देनी है और फ्रंट पार्ट में हमें हाफ इंच का शेप देना है। तो ये जो कटोरी सॉरी ये जो स्लीव्स है हमारी रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friends.